काली से काली इस्टील को अप सेकंड डो में क्लीन कर सकते हैं गलती से हर्पी की यूज कर लिया है ठीक है उस पर दाग लगए तो फिरसे आप नया कर सकते हैं उसको इस वीडियो को पूरा देखना है लगबग आधा चमच मैंने केमिकल लिया है इसके वारे में जानकारी देन काला पन हो गया है बिल्कुल सेगेंड में चमक सकता है पानी के दाग भी लग जाते हैं वाइड जैसे वह बिल्कुल रिमूब हो जाएंगे तो इस वीडियो को पूरा एंड तक देखना है आपको ठीक है तो चलिए वीडियो को सुरू करते हैं अपर लगबग आधा चमच मे मैंने वाला केमिकल लिया है इसके बारे में जानकारी देने वालों पूरी सबसे पहले स्टील के थोड़ा सा पानी मारते हैं कि यहां पर हम थोड़ा सा लगबग सेंपू डालेंगे इसके अनला देखे थोड़ा सा मैंने शेंपू लगबग आधा चमच ले लिया है मैंने ठीक है यहां पर मैंने आधा चमच लिए हैं ठीक है यह वारे मापको कहां से दाना कितने का लाना पूरी जानकारी दोंगा इस चीज़से आप इस टील को बिल्कुल नया करेंगे इस तरह से स्क् अपने हार्तिक से गल्पि किया है भादाग लगे हुए है49 खतम होजयें चाहे कोई भी चीज़े कीज़से कि anticipation जा है जग चल गया है फिरिकोरे मोग हो जाएगा खास करके मेरे पास में कमेंट आया था है कि जंगली स्टीपल लग जाए तो तो कैसे छोटा ना है तो आप इसको बिल्पुन रिमूव कर सकते हैं इस रहे मेटी से कम से कम 10 मिनट तक आपको महनत करनी है बस सल के हाथों से इस्टील बिल्कुल चमक उठेगी जैसे आदिल नहीं लगाई तो राममान तरीका है इस्टील को लया करने का तेजा आपके दाग लग गए है उसको भी आप इस करब से रगल के छोटा सकते हैं अब आए तो अधि इस तरह से सानी गंद की रिमूव हो जाएगी आसानी से देखकर के आप लोग हैरान देजाओगी तर आपके घर में कोई भी स्थील खराब हो गई है दाग लगे हैं इस तरह से नया कर सकते हैं उसको चाहे केचन में हैं चाहे बातरूम में हैं किनें दोगे दिखा तो मैं मैं आपको देखे इस तरह से चमक क उठेटे की लकम की कि देख सकते हैं तो इस तरह से चमक commit शड़ा कें बेना चाहें आप ले सकते हैं ठीक है कास्टिक सोडा को आप इस पिरकार से भी इसको यूज कर सकते हैं चाहे आप हलका सा पानी में उसको गरम करती भी यूज कर सकते हैं लिकिन मेरे को ये सबसे बैस तरीका लगा ठीक है तो कास्टिक सोडा और से आप बिल्कुल नया कर सकते हैं चाहे केशी भी स्टील हो चाहे पानी के दाग लगे हुए हो चाहे किसी पिरकार के दाग लगे हुए हो ठीक है वेडियो को लाइक कर देना चैनल को जरूर सस्क्राइब करें इस ऐसी और वी टिप्स आपको इस चैनल पर मिलती रहेंगी थैंक यू